नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विसोनात और आप देख रहे हैं मेरा चैनल EIO दोस्तों यूटूब में ये मेरा पहला वीडियो है और ये वीडियो है हमारे देश की एक गाओं के बारे में जा पिछले 400 सालों से एक भी बच्चा पैदा नहीं हुआ है जी हाँ दोस्तों ये घटना है मद्धपदेश के राज़ानी भूपाल से 130 की विदूर राजगर्ड जिले का संभू सैवजी गाओं का कहा जाता है कि उस गाओं में जब भी औरते गर्बबती होता है तो उसे पुरंत पास्ती किसी गाओं में भेज दिया जाती है बच्चा पैदा होने के बाद ही उस औरत को गाओं में पवेश्ट करने की अनुमुती मिलती है नावागा की कहना है कि अगर उस गाओं में कोई बच्चा पैदा होता है तो पैदा होने के सास आती हो बच्चा मर जाती है या पर उसकी मा मर जाती है इस घटना के पीछे गाओ के सर्पन जी की कहना है कि चास्तो साल पहले उस गाओ में एक देवी की मंदी मिन्मान के कायरा चाहता। उसी समय एक महिला के चावल पिष्ण कावाई से मंदीर का निन्मान में बाधायत्मद हो रहा था। इसी लिए देवी रूस्ट होके स्राव दी थी और तभी से ये प्रता चली आ रहा है। अगर अब लोगो मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज मेरा ये वीडियो लाइक कीजिए स्यार कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए